दोस्तो क्या आप जीतना चाहते हैं, क्या आप सफल होना चाहते हैं, क्या आप सक्सेस चाहते हैं, तो सक्सेस होनी के लिए जो आपको चाहिए वो मैं आपको एक छोटी सी कहानी के माधम से बताने जा रहा हूँ कहते हैं न, knowledge is power, but no, knowledge is no power, knowledge is only potential power, manpower is implementation, तो दो ही वर्ट सीखो लेकिन उसे implement करो तो जो मैं आपको कहानी बताने जा रहा हूँ, उसे ध्यान से सुनियेगा, और अपने life से relate करके देखियेगा, ठीक है, तो चले कहानी शुरू करते हैं ये कहानी है, एक गुरू और एक सिस्षी की, एक बार एक सिस्षी न आपने गुरू से जाके पूछा, गुरू जी सफलता का रहश्य क्या है, गुरू जी ने उसे जवाब दिया, कि कल तुम मुझे नदी के किनारे आके मिलो, मैं तुम्हें वही बताऊंगा, सफलता का रह बढ़ने लगा, जब पानी पाउं तक आ गया, पानी कमर तक आ गया, पानी गले तक आ गया, तभी आचानक गुरू ने सिस्षी का सर पकड़ा और पानी में डुबो दिया, डुबोने के बाद लड़का छट पटाने लगा, पानी से निकलने का संगर्ष करने लगा, चोकि उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, और गुरु जी ने उसे तब तक डुबोई रखा, तब तक डुबोई रखा, जब तक कि उसका शरीर पुरा धीला न पड़ जाए, जब देखा लड़का का रंग पुरा नीला होने लगा है, तब अचाना कूप से पकड़ के बाहर न जरूरत थी, तो उन्होंने लड़के ने जवाब दिया, कि गुरु जी मुझे सबसी ज़्यादा जरूरत ऑक्सीजन की थी, सांस लेनी की थी, बोला उसको छोड़ करके बताओ, बोले नहीं गुरु जी उसको छोड़ करके मुझे कुछ सी चीज की जरूरत थी, मैं सिर्फ यही सोच रहा था, कि कहीं से भी सांस का एक छोड़ा सभी कहीं से सांस मिल जा, गुरु जी ने जवाब दिया, यही सफलता का रहश्य है, जिस दिन, जिस दिन तुम्हें सफलता का भोग इतनी ही ज़्यादा हो जाएगी, जिस दिन तुम्हें सफलता की जरूरत इतनी ही ज को तब ही मिलती है जब इसके बिना जिंदगी अधूरी बेकार और घटियां लगने लगे तो ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताइए और इस वीडियो को लाइक कर दीजे और अपने सपने को एक कदम आगे ले जाने के लिए हमारे चैनल को सब्स आपने बाने